StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा, भारत और यूके के बीच में जो एफटीए है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, जो कि होना था दिवाली तक, ये हो नहीं पाया। हम सबको पता है कि बोरिस जॉनसन चले गए, उसके बाद लिज ट्रस आई और अब ऋषि सुनक आए हैं। लेकिन अब इंपॉर्टेंट बात ये हो रही है कि जो ये एफटीए होगा उसके अंदर भारत का जो बड़ी संख्या में generic medicine होता है, आप सबको पता है कि भारत के अंदर जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है, जो सस्ते दाम पर ड्रग्स हम बनाते हैं, वो दुनिया भर में सप्लाई होता है और इससे दुनिया को बहुत मदद मिलती है। वो लोग जो कि महंगे महंगे ड्रग्स नहीं खरीद सकते, वो ये यहाँ पर सस्ता ड्रग्स खरीदते हैं और ये सेम इफेक्टिव रहता है। ऐसा नहीं है कि जो ब्रांडेड कंपनीज बनाती हैं और जो generic medicine है भारत का, उसमें कोई अंतर है सच। लेकिन हाँ, यहाँ पर भारत के द्वारा ये जो अगर generic medicine बनाया जाएगा, जाहिर सी बात है जो बड़ी-बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं उनका, उनका ऐसा कहना है कि उनको लॉस होता है। और इसी की वजह से यहां पर एक बड़ी खबर ये आई है कि यूके जो एफटीए का एग्रीमेंट कर रहा है भारत के साथ, उसके अंदर कुछ ऐसे प्रोविजंस हैं जिसकी वजह से भारत जो अपना generic medicine भेजता था उसमें यहां पर काफी हद तक रोक लग सकता है। तो इसको डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली पूरा मामला है क्या, चल क्या रहा है, काफी कुछ जानने को है। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, हमारा जो नेक्स्ट Foundation Batch है बैच 8, ये आपका स्टार्ट हो रहा है फोर्टीन्थ ऑफ नवंबर से। आपको हमारा कोड इस्तेमाल करना है अंकित लाइव हमारे वेबसाइट और ऐप पर, और आप इस पूरे कोर्स को ले पाएंगे क्योंकि इसके अंदर आपको कई सारे फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि Live Classes दिया जाता है, वन टू वन मेंटरशिप होता है, नोट्स दिए जाते हैं, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपके मेंस exam के लिए। तो हरी अप, अगर आप इसके अंदर Enrol करना चाहते हैं, आपके पास अच्छा मौका है। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है, ये खबर कहां से आ रही है। देखो, दुनिया के अंदर कई सारे ऐसे इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, जैसे आपने सुना होगा डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स के बारे में। तो इन्होंने यूके की सरकार को लिखा है, क्योंकि अभी रिसेंटली हुआ क्या था कि जो भारत और यूके के बीच में एफटीए होना था, उसका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी के बारे में जो चीजें थीं, जो पेपर में लिखा हुआ था, वो कुछ चीजें लीक हो गई। एक पूरा चैप्टर यहां पर लीक हो गया। और ये जब लीक हुआ तो यहां पर जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने यूके की सरकार को लिखा कि आप ये जो भारत के बीच में ये जो एग्रीमेंट करने जा रहे हो, इसकी वजह से बहुत से लोगों को नुकसान हो सकता है और जो फायदा है वो सिर्फ बड़ी कंपनियों को होगा, जो बड़ी-बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं उन्हीं को इसका फायदा होगा, तो आपको इसको आगे लेकर नहीं जाना चाहिए। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि यूके के अंदर यहां पर एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक इंस्टीट्यूशन है आप कह सकते हो, जिसका नाम है NHS, that is National Health Service. मतलब ये पब्लिकली फंडेड जो आपका सर्विसेज होता है हेल्थ से रिलेटेड, अगर कोई बीमार पड़ जाता है, अगर किसी को medicine नहीं मिल पा रहा है, तो वो सारी चीज़ें नेशनल हेल्थ सर्विस के द्वारा दी जाती हैं। तो यहाँ पर अगर ये एफटीए साइन हो गया प्रेजेंट फॉर्म में, जो इस समय लिखा हुआ है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी से रिलेटेड, इसकी वजह से क्या होगा कि जो बड़ी बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं वो यहाँ पर ज़्यादा फायदा उठाएंगी और भारत का जो generic medicine है वो यूके तक नहीं पहुंच पाएगा और इससे एक बड़ा नुकसान हो सकता है। और इसीलिए आप देख पाओगे यहाँ पर जो डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स हैं, जो ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने यहाँ पर ये चीज कहा है कि इसकी वजह से जो ग्लोबल सप्लाई है generic medicine का, उसको एक बहुत बड़ा नुकसान पहुंच सकता है। इसके अलावा उन्होंने यहाँ पर प्रेस नोट में ही पिछले हफ्ते ये कहा कि भारत के द्वारा जो लो प्राइसेस में medicines बनाए जाते हैं, generic medicine बनाए जाते हैं, ये वल्नरेबल कम्युनिटीज़ को काफ़ी ज़्यादा मदद करता है, उनके जीवन को बचाता है। अगर ये चीज़ पास हो गया तो इसको एक बहुत बड़ा नुकसान होगा, सिर्फ यूके को नहीं, देश के कई, मतलब विश्व के कई सारे देशों को। अब क्वेश्चन ये है कि यूके भारत के इंडियन, मतलब इंडियन ड्रग्स के ऊपर कितना ज़्यादा डिपेंडेंट है जो यूके है। देखो मैं आपको बता दूं कि four out of five drugs used in NHS, जो नेशनल हेल्थ सर्विस है यूके का, वो पांच में से चार ड्रग जो है वो generic ड्रग इस्तेमाल करता है। सोच के देखिए, और generic ड्रग में से वन थर्ड जो ड्रग है वो आपका भारत से आता है। मतलब यूके के अंदर जो एनएचएस है, नेशनल हेल्थ सर्विस, वो 25% जो medicine इस्तेमाल करता है, ड्रग इस्तेमाल करता है, वो भारत से आता है। और जाहिर सी बात है अगर वो भारत से आना बंद हो जाएगा तो इसकी वजह से कॉस्ट बढ़ जाएंगे, और कॉस्ट बढ़ने से क्या होगा कि लोगों की जान तो जाएगी और इसका फायदा कौन उठाएगा, जो बड़ी बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं। इनफैक्ट आप देख सकते हो 2011 से 2016 के बीच में जो नेशनल हेल्थ सर्विस है यूके का, वो एक क्राइसिस से गुजर रहा था। क्यों? क्योंकि उसके पास उतना पैसा नहीं आ रहा था, लेकिन उसको काफी ज्यादा एक्सपेंडिचर करना पड़ा था medicine पर। तब इन्होंने यहां पर क्या किया कि अपना जो रुझान है वो generic medicine पर ले गए, और generic medicine पर जाने की वजह से आपको मैं दिखाता हूं कि कितना ज्यादा यहां पर यूके को फायदा हुआ है। ये आप देख सकते हो कि 2011 से 16 के बीच में जो नेशनल हेल्थ सर्विस जो एक्सपेंडिचर कर रही थी, स्पेंड कर रही थी ड्रग्स के ऊपर, उसकी वैल्यू 3.8 बिलियन पाउंड पहुंच गया था। सोच के देखिए, मतलब कि उसके पास पैसा आ रहा था सिर्फ 1.8 बिलियन पाउंड का, लेकिन वो खर्चा इतना ज्यादा कर रही थी, मतलब डबल से भी ज्यादा आपको डेफिसिट देखने को मिल रहा था। मतलब कहीं ना कहीं नेशनल हेल्थ सर्विस ये देख रही थी कि जो medicine है उसकी कॉस्ट हम कैसे कम कर सकते हैं, और इसीलिए अब आप देख सकते हो यहां पर जब से उन्होंने generic medicine मंगाना स्टार्ट किया है तब से कॉस्ट काफी कम हो गई है। जैसे कि यहां पर एक ड्रग है जिसकी वैल्यू करीब हर साल एक पेशेंट के लिए 27,200 पाउंड लगता था, लेकिन वो generic medicine से कम हो गया। आप सोचिए कितना कम हो गया है, जस्ट 556 पाउंड, इतना ज्यादा कम हो जाता है generic medicine से। इसी तरह से दुनिया का सबसे एक्सपेंसिव एक ड्रग है जिसकी वैल्यू लगती है करीब 400 मिलियन पाउंड के आसपास, जो कि यूके की एनएचएस को खर्च करना होता था, लेकिन generic medicine आने से वो 110 मिलियन डॉलर सेव करने लग गई। मतलब टोटल ओवरऑल आप देख सकते हो generic medicine की वजह से 300 मिलियन पाउंड जो सेव है वो नेशनल हेल्थ सर्विस करती थी। लेकिन क्वेश्चन आपके मन में आएगा कि ये जो एफटीए होने जा रहा है भारत और यूके के बीच में, उसमें ऐसा क्या है जिसकी वजह से भारत ये जो generic medicine भेजता है यूके के अंदर उसमें प्रॉब्लम आ जाएगी। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि भारत के अंदर जो स्टैंडर्ड्स हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हैं, मतलब कि पेटेंट कराना कोई भी आसान नहीं है। मान लो कोई medicine है, कोई ड्रग है अभी ऑलरेडी मार्केट के अंदर, अब कोई कंपनी आएगी वो ड्रग में थोड़ा सा छोटा मोटा चेंज कर देगी, ठीक है, और वो क्या करेगी, पेटेंट करवा लेगी। तो भारत में वो पेटेंट नहीं दिया जाएगा। भारत में कोशिश किया जाता है सरकार के द्वारा, इंस्टीट्यूशंस के द्वारा, कि जब तक कोई बड़ा फॉर्मूला ना आए, कोई एक नया medicine ना आए, कोई एक नया ड्रग ना आए, तब तक हम उसको पेटेंट नहीं देंगे। क्यों? क्योंकि हम सस्ते दाम पर उसको generic फॉर्म में प्रोड्यूस करना चाहते हैं, क्योंकि हमारे देश में आपको पता है कि बहुत बड़ी आबादी है जो कि काफ़ी एक्सपेंसिव medicine को अफोर्ड नहीं कर सकती, और इसीलिए यहाँ पर भारत के अंदर पेटेंट लेना medicine का इतना आसान नहीं है। लेकिन वही अगर आप ब्रिटेन में देखोगे तो वो बहुत ज़्यादा आसान है। वहाँ पर छोटे-छोटे चेंजेस करके काफ़ी सारा पेटेंट ले लिया जाता है फार्मास्यूटिकल कंपनीज के द्वारा, और वो लोग इसका काफ़ी बड़े मात्रा में फ़ायदा उठाते हैं। और इसी का फायदा उठाते हुए अब ब्रिटेन क्या कर रहा है, ब्रिटेन और भारत के बीच में अगर मान लो एफटीए होता है तो ब्रिटेन कह सकता है कि देखिए हमारे देश के अंदर तो ये सारी चीजें बहुत स्ट्रिक्ट हैं। तो ब्रिटेन ने यहां पर क्या किया है कि जानबूझकर कुछ ऐसे प्रोविजंस इसके अंदर डलवाए हैं ट्रेड डील के अंदर, जिसकी वजह से भारत जो बड़ी मात्रा में generic medicine भेजता था वो यहां पर अब नहीं भेज पाएगा। ये यहां पर चीजें सामने आई हैं जो कि पेपर में लीक हुआ है। सो ब्रिटेन एक प्रकार से क्या कर रहा है, जो बड़ी फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं उनके लिए बिडिंग कर रहा है, उनको, उनको आगे बढ़ाने के लिए काम कर रहा है, ना कि लोगों के ऊपर का जो हेल्थ है, जो लोगों का जीवन है उसको बचाने में। तो ये एक बहुत बड़ा चिंता हो गया है दोस्तों। अब इसको देखना होगा कि कैसे क्या चीजें हो पाती हैं, लेकिन डेफिनेट सी बात है कि अगर नेशनल हेल्थ सर्विस अगर उसको बहुत ज़्यादा महंगा medicine मंगाना पड़ा तो इसकी वजह से वो उसका बजट आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगा और जो वो ड्रग्स प्रोवाइड कर सकता है अपने पेशेंट्स के लिए वो नहीं कर पाएगा, और इसके लिए बड़े सारे जो लोग हैं वो यहाँ पर रिस्क में आ जाएंगे, उनका जीवन रिस्क में आ जाएगा। तो आगे चलकर चीज़ें यहाँ पर देखनी होंगी, समझनी होंगी कि एग्जैक्टली क्या होता है। लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि इसका दूसरा जो इंपैक्ट है वो बाकी कई देशों में पड़ सकता है, क्योंकि जो, जो नेशनल हेल्थ सर्विस मैंने आपको बताया वो और भी कई देशों में यहाँ पर जो medicine हैं उसको सप्लाई करता है। अब ब्रिटेन की बहुत सारी अभी भी कई सारे जो कॉलोनीज हैं, कई सारे देश आपने देखा होगा ब्रिटेन की टेरिटरी है, वहां पर भी सप्लाई करता है, तो उधर भी यहाँ पर प्रॉब्लम आएगी।
और इसके अलावा अगर हम बात करें कि यहाँ पर जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जैसे कि बॉर्डर्स विदाउट डॉक्टर्स, मैंने आपको डॉक्टर्स विदाउट बॉर्डर्स मैंने जो आपको बताया, उनके द्वारा यही डिमांड की जा रही है कि ये जो ये जो प्रोविजंस हैं इसका काफ़ी ज़्यादा डिजास्ट्रस कॉन्सिक्वेंसेज हो सकता है। और उन्होंने यूके की गवर्नमेंट को अपील किया है कि आप इसको विड्रॉ करिए और भारत को भी ये चीज़ कहा है कि आप भी विजिलेंट रहिए, कहीं इस तरह की चीज़ें एक्चुअल में ना हो पाए, इसके लिए हमें समझबूझ से काम लेना होगा। और जहां तक बात है कि भारत के ऑफिशियल्स का क्या बनाया, देखो भारत की तरफ से ये कहा जा रहा है, देखो ये जो सारी चीज़ें आई हैं ये पूरी तरह से सही नहीं है। यहाँ पर हम कोशिश कर रहे हैं कि जो हमारा मार्केट है यूके के अंदर वो सिक्योर रहे, हम ज़्यादा से ज़्यादा फार्मा प्रोडक्ट्स को यूके के अंदर सेल कर पाएँ, ऐसा भी इंडियन ऑफिशियल्स कह रहे हैं। लेकिन जैसा मैंने बताया कि चीज़ें लीक हो गई थी रिसेंटली। और जहाँ तक बात है कि कब तक भारत और यूके के बीच में एफटीए हो पाएगा, तो लेट मी टेल यू, ये अब मार्च से पहले नहीं हो सकता। पहले ये सोचा गया था कि दिवाली तक हो जाएगा, बोरिस जॉनसन ने ये डेडलाइन दिया था, लेकिन आप सबको पता है कि बोरिस जॉनसन की सरकार चली गई, फिर लिज ट्रस आए और अब यहाँ पर ऋषि सुनक आ गए हैं। तो देखना होगा चीज़ें किस तरह से टर्न आउट होती हैं। बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से जो हो रहा था वो आपको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो टोबैको के अंदर कौन सा एल्कलॉइड फाउंड होता है, आपको बताना है। और इसका राइट आंसर आप सबको पता है मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डाला करता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया यूपीएससी की तैयारी कर सकते हैं by using the code Ankit live. हमारे वेबसाइट और ऐप पर जाइए and use this opportunity to buy this course, ताकि आप अपनी प्रिपरेशन को सिक्योर कर सकें। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
Hello, uh, my name is Richard Karkho and I have joined the StudyIQ UPSC course, and I must say that it is benefiting me in a lot of ways. So number one is the lectures. The lectures are quite interesting and engaging. So the mentors are qu- very efficient. Number two, uh, is the notes. UPSC syllabus is very vast, as we all know. So it is very important that we have the right amount of notes so that we can revise as well. So the StudyIQ has provided us a very comprehensive as well as the very crisp notes. Number third is that the MCQs. So the test, so daily test, the weekly test and the monthly test has provided me that confidence and to be in track with the syllabus. Number four is that that mains answer writing. So under the curriculum, I have to write daily one answer and provide, uh, submit those to the teachers. So the experts, they will check and provide me the proper feedback. So in this way, I'm able to develop myself on a regular basis. So I must say that the StudyIQ team has done, uh, has provided me the platform to, uh, master the subjects which is required for, uh, to clear the UPSC examinations. So thank you.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।